नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पर। बहुत ज़्यादा डिमांड के बाद एक सब्जेक्ट कोड का previous year question paper discussion session में आपके लिए लेके आया हूँ। सब्जेक्ट कोड है BHIC 104। जो लोग IGNOU से कर रहे हैं बी ए हिस्ट्री ऑनर्स, तो उनके पास ये सब्जेक्ट कोड जरूर होगा 104। इसके अलावा BHIC 101 से लेके 112 तक हमने सारे सब्जेक्ट कोड क्या करा रखे हैं, कवर करा रखे हैं। तीन तीन साल के क्वेश्चन पेपर उसमें हमने डिस्कस कर रखे हैं। तो आप क्या करना, जहां तक उम्मीद है, हाँ हमने 114 तक आपको करा रखे हैं, तो आप क्या करना, वहां जाके आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जरूर पढ़ना। आज मैं आपके सामने बिल्कुल लेटेस्ट पेपर डिस्कस करना चाहता हूँ। इसका जून 2023 का पेपर है ये। नाम है इसका मध्यकालीन विश्व की सामाजिक संरचना और सांस्कृतिक पैटर्न। यानी जो मध्यकालीन विश्व है, यहाँ पर वर्ल्ड हिस्ट्री की बात होगी। किसकी बात हो रही है यहाँ पर? वर्ल्ड हिस्ट्री की। तो वर्ल्ड हिस्ट्री का जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बार बार आते हैं BHIC 104 में, वो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। 100 नंबर का पेपर है, 3 घंटे में आपको पेपर अटेम्प्ट करना है। ये बात आप सभी को पता ही होगी कि IGNOU के ज़्यादातर पेपर में कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं, केवल 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं। पहले ये क्वेश्चन के आंसर 400 शब्दों में नहीं 500 शब्दों में करने होते थे। अब यही क्वेश्चन के आंसर आपको केवल 400 शब्दों में करने होते हैं। तो इसका मतलब आप वहां पर IGNOU में 2 से 3 पेज में क्या कर सकते हैं, एक क्वेश्चन का आंसर सामान्यतः दे सकते हैं। समझ में आई कहानी? ठीक है, आगे बढ़ते हैं, चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। भाग फर्स्ट देखिए, रोमन साम्राज्य में उत्पादन की दास पद्धति की प्रकृति की चर्चा कीजिए। दास उत्पादन पद्धति के पतन का कारण क्या था? 20 नंबर का क्वेश्चन है, 10-10 नंबर में इसको डिवाइड किया हुआ। देखिए कैसे, आप देख नहीं पा रहे होंगे पर मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा यहाँ पर किस तरीके से डिवाइड किया गया। यहाँ पर आपसे सबसे पहली बात तो क्वेश्चन कहाँ से उठाया गया, रोमन साम्राज्य से उठाया गया, ठीक है, इटली का आपका रोमन साम्राज्य, उसमें उत्पादन की दास पद्धति, दास पद्धति क्या थी, ये क्वेश्चन 10 नंबर में आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि रोमन साम्राज्य की दास पद्धति क्या थी, इसको पढ़ना है आपको। साथ साथ दास उत्पादन पद्धति के पतन के कारण, और दास उत्पादन पद्धति का पतन क्यों हुआ उसके आपको यहाँ पर क्या बताने, कारण बताने, ये आपका 10 नंबर का क्वेश्चन है। तो कहने का मतलब यह है कि रोमन साम्राज्य जब आप बुक में पढ़ रहे होंगे, जो कि पूरा एक चैप्टर है रोमन साम्राज्य के नाम से, उसके अंदर आपको दास पद्धति को पढ़ना है, उसके पतन के कारण ढूंढने की कोशिश करनी है और साथ साथ उस पद्धति की प्रकृति भी आपको बतानी है। दास पद्धति की प्रकृति आपको बतानी है एक क्वेश्चन, और दास पद्धति का पतन भी आपको बताना है दूसरा क्वेश्चन। दो क्वेश्चन को कंबाइन करके 20 नंबर में क्वेश्चन पूरा आपका क्रिएट किया गया है। ये बात आपको क्या रखनी है यहाँ पर, याद रखनी है दोस्तों। समझ में आई कहानी? आप कहेंगे बिल्कुल सर, यहाँ तक हमें कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया, शानदार। अब देखिए आगे, आगे क्या है अगला क्वेश्चन, मध्यकालीन इथोपिया। यहाँ पर कौन से देश की बात हुई है, इथोपिया की बात हुई है। इथोपिया में विभिन्न प्रकार के भू अधिकार क्या थे, भू अधिकारों के बारे में बताना है, यानी भूमि से जुड़े अधिकार इथोपिया में किस प्रकार के थे, ये क्वेश्चन आपका यहाँ पर पूछा गया है। अभी एक क्वेश्चन रोमन साम्राज्य से आया था, अब एक क्वेश्चन आया इथोपिया से। वर्ल्ड हिस्ट्री है तो विश्व के अलग अलग देशों की बात होगी, विश्व के अलग अलग साम्राज्यों की बात यहाँ पर नॉर्मली आपको देखने के लिए मिलेगी। ये कहानी अगर आपको क्लियर हुई हो तो हम आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में 100% छपने वाला प्रश्न है, इसको लगाना आप ट्रिपल स्टार, ये क्वेश्चन एग्जाम में बार बार आता है।
इस्लाम धर्म का उदय कैसे हुआ, इसको लेकर क्या सिद्धांत दिए गए हैं। आपको पता है ना, इस्लाम धर्म के उदय के बारे में नई नई बातें कही जाती हैं। कोई कहता है सऊदी अरेबिया में पैगंबर मोहम्मद के द्वारा इस्लाम का उदय हुआ, कोई कहता है इस्लाम धर्म का उदय बिल्कुल पौराणिक हिंदू धर्म की तरह, उसके उदय के बारे में कोई विशेष जानकारी नहीं है। ठीक, तो कहीं ना कहीं क्या है, इसके सिद्धांत क्या है आपको ये बताने दस नंबर में। संशोधनवादी सिद्धांत जो है इसका, इस्लाम धर्म के उदय का संशोधनवादी सिद्धांत जो है दस नंबर में आपको इसे एक्सप्लेन करना है। टोटल बीस नंबर। कौन कौन से सिद्धांत है दस नंबर, और एक्सप्लेन किसे करना है अच्छे से, संशोधनवादी सिद्धांत को। तो तीन क्वेश्चन आपको समझ में आ गए। क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ बढ़ते हैं। देखिए, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर क्या करनी है, टिप्पणी करनी है। पहला, रोमन शांति। रोमन शांति क्या है, रोमन साम्राज्य से क्वेश्चन, रिपीटेड क्वेश्चन। ठीक, इसके अलावा मध्यकालीन यूरोप में मदिरा का उत्पादन, आपको पता चाहे रोमन साम्राज्य हो वहां पर भी मदिरा का उत्पादन किया जाता था। और आपको पता है ड्रेसल ट्वेंटी, आपकी बुक में भी आपको मिल जाएगा, ड्रेसल ट्वेंटी नाम के मटके होते थे जिनमें मदिरा का व्यापार किया जाता था, अंगूरी शराब, है ना। एजटेक समाज, एजटेक समाज आपको पता होना चाहिए, ये एक सभ्यता थी जिस प्रकार पेरू के इंका लोग, है ना, पेरू के इंका लोग जो हैं आपके, उसी तरीके से एजटेक साम्राज्य अपना हुआ है, सिमिलर है बिल्कुल। ये दोनों क्वेश्चन क्या है अपने आप में सिमिलर है ना। मुताजिला धार्मिक विचार, है ना, मुताजिला धार्मिक विचार क्या है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया, अरेबियन कंट्री का क्वेश्चन। ठीक, आगे बढ़ते हैं। मध्यकालीन यूरोप में प्रमुख व्यापारिक समुदाय का संक्षिप्त ब्यौरा प्रस्तुत कीजिए। यानी आपको यूरोप में बताना है क्या व्यापारिक समुदाय, यूरोप के व्यापारिक समुदाय कौन कौन से थे, इसके साथ साथ किस प्रकार व्यापारिक गतिविधियों पर यहूदियों ने अपना दबदबा जमा लिया। तो यहूदी किस प्रकार व्यापारिक गतिविधियों पर क्या करते थे, वर्चस्व करते थे। वर्चस्व इन द सेंस आप कह सकते हैं दबदबा। वर्चस्व का मतलब क्या होता है, दबदबा। किस प्रकार पूरे यूरोप में जितना भी व्यापार होता था केवल यहूदी उसमें सबसे आगे चलते थे। ये क्वेश्चन आपसे यहाँ पर नॉर्मली पूछा गया है। कहानी समझ में आई, आप कहेंगे बिल्कुल सर। सामंतवाद, सामंतवाद के प्रमुख घटक आपको बताने। सामंतवाद क्या होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ट्रिपल स्टार। सामंतवाद का जन्म कहां पर हुआ था, इसे फेडरलिज्म भी कहते हैं हम। ये सामंतवाद कहाँ जन्म लेता है, यूरोप में। मध्यकालीन यूरोप में सामंतवाद व्यवस्था का जन्म होता है, जहां पर क्या होता है, सबसे ऊपर राजा होता है, राजा भूमि दान में देता है सामंतों को, और सामंत सामंतों की जमीन पर खेती कौन करते हैं, किसान यानी कि कृषक। तो ये सामंतवादी व्यवस्था होती थी, है ना, ये यूरोप में जन्म ली थी इसने। नाइटों को क्यों सामंतीय शोषण का एजेंट कहा गया? नाइट जो आपको पता है घुड़सवार सैनिक होते थे, उन्हें क्या कहा जाता था, घुड़सवार सैनिकों को नाइट कहा जाता था, है ना। और ये सामंती व्यवस्था के सामंती व्यवस्था के शोषण के एजेंट क्यों थे? क्योंकि जब भी कोई किसान क्या नहीं करता था, कोई किसान ऐसा मान के चलिए आप समय पर अपना कर नहीं देता था तो नाइट का इस्तेमाल करके उनसे कर वसूला जाता था, इसलिए शोषण का सबसे बड़ा एजेंट माना गया है किसको, नाइटों को। क्लियर? चलिए छह क्वेश्चन आपको उम्मीद है समझ में आ गए होंगे। अब क्वेश्चन नंबर सात और क्वेश्चन नंबर आठ और देख लीजिए एक बार, है ना, फिर आपका ये पेपर हो जाएगा लगभग खत्म। तो क्वेश्चन नंबर सात आप देखिए क्या है।
बड़े बड़े क्वेश्चन आते हैं, इसलिए मैं आपको इसमें से बुलेट पॉइंट निकालना सिखा रहा हूँ कि क्वेश्चन को वास्तव में आपको पेपर में पढ़ना कैसे है। आप जैसे क्वेश्चन को पेपर में पढ़ते हैं, क्वेश्चन को वैसा पेपर में नहीं पढ़ना होता। मारवानिदों के अधीन उमय्यद खिलाफत के विकास की संक्षिप्त चर्चा कीजिए। आपने इस्लाम धर्म पढ़ा होगा, इस्लाम धर्म में आपने खिलाफत या फिर खलीफाओं के बारे में पढ़ा होगा, है ना। अली अब्बास, अली हुआ है, फिर अब्बास हुआ है, फिर उमर हुआ है, इस तरीके से लगभग चार खलीफा आपके हुए हैं। खलीफा कौन थे? पैगंबर मोहम्मद की मृत्यु के बाद जो उसके संदेश वाहक बने, खुदा के नहीं पैगंबर मोहम्मद के, उन्हें खलीफा कहते हैं। तो यहाँ पर आपसे उमय्यद खिलाफत के बारे में पूछा है, यानी उमय्यद वंश जो खलीफाओं का वंश था उसके वंश के बारे में पूछा है। साथ साथ आपसे कहा गया किस प्रकार मलिक बिन मारवान ने उमय्यद खिलाफत की प्रकृति में परिवर्तन किया। तो जो उमय्यद खिलाफत यानी उमय्यद वंश का जब शासन चल रहा था इस्लाम में, तो उसमें किस प्रकार इसकी भूमिका रही, किसकी, मलिक बिन मारवान की भूमिका क्या रही, इस पर आपको यहाँ पर कमेंट कर देनी है। दो क्वेश्चन अलग अलग तुम्हें दिखाई देंगे, उमय्यद खिलाफत का विकास किस प्रकार हुआ, मलिक बिन मारवान का उमय्यद खिलाफत किस प्रकार प्रकृति में सामने आया, ये बात आपको याद रखनी है। कहानी समझ में आई? आप कहेंगे बिल्कुल, यहाँ तक हमें कोई दिक्कत नहीं है। चलिए लास्ट क्वेश्चन आपका क्या है, क्वेश्चन नंबर आठ। इसमें आपको चार पॉइंट दिए गए, जिनमें से क्या करना है आपको, किन्हीं दो की क्या कर देनी है, व्याख्या करनी है, टिप्पणी करनी है। एक है आपका अल मोराविद। अल मोराविद ये फिर आपका कहाँ से, ये अरेबियन, अरेबियन संस्कृति से क्या है क्वेश्चन है, अरब संस्कृति से क्वेश्चन है, ठीक है। इसके अलावा धर्म युद्ध, आपको पता ही है अरब में धर्म युद्ध हुए हैं, लगभग कितने धर्म युद्ध हुए हैं आपने पढ़े होंगे, चार धर्म युद्ध आपके लगभग हुए हैं, वो आपकी बुक में एक्सप्लेन भी कर रखे हैं, उस पर आपको यहाँ पर क्या करनी है, टिप्पणी करनी है। इथोपिया, इथोपिया पे एक और क्वेश्चन आया, रिपीटेड क्वेश्चन। इथोपिया पे एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपका आएगा। इथोपिया में इस बार पूछा है कॉप्टिक ईसाई धर्म, कौन सा कॉप्टिक ईसाई धर्म क्या था, ये आपसे पूछा है। चीन के साथ अरबों का व्यापार, ये एक नया टाइप का क्वेश्चन है, न्यू क्वेश्चन है एकदम, है ना, क्योंकि चीन का एक भी क्वेश्चन इस पेपर में नहीं था, इस बार इसमें अरब व्यापार पूछा गया है। तो उम्मीद है सारा कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पर क्लियर हुआ होगा। जो मैंने आपको क्वेश्चंस बताए बार बार रिपीट और ट्रिपल स्टार, उन पर आपको फोकस करना है। और अगर आपको इसकी चाहिए कॉन्सेप्ट क्लास तो आप कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको इसके पेड नोट्स चाहिए, अगर आपको इसके नोट्स चाहिए किसी भी क्वेश्चन, किसी भी कोड के, तो आप चालीस रुपये पर PDF में क्या कर सकते हैं, हमारे पेड नोट्स खरीद सकते हैं जो पास होने के लिए इनफ होते हैं नॉर्मली। तो आपको करना क्या है, आपको हमारे व्हाट्सएप नंबर पर हमें कांटेक्ट करना है। कहाँ पर दोस्तों, हमारे व्हाट्सएप नंबर पर हमें जरूर कांटेक्ट करें। आज के लिए केवल इतना ही दोस्तों। नोट्स खरीदें, पढ़ें ध्यान से और चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस लें। धन्यवाद।